आज हम जानेंगे बच्चों के लिए जो personal letter है उसकी फॉर्मेटिंग कैसे हो बेहतर और कैसे बच्चे बेहतर लिख पाएँ, ताकि icse में, सीबीएसई में और यूपी बोर्ड के बच्चों को काफ़ी परेशानी होती है कि personal letter लिखते वक्त वो फॉर्मेटिंग कर नहीं पाते हैं सही से। तो आज हम जानेंगे जो हमारा लेटर की फॉर्मेटिंग है और वो personal letter की फॉर्मेटिंग क्या होगी। जो हम personal letter बच्चे लिखते हैं तो उसको कैसे बेहतर तरीके से लिख पाएँ ताकि हम उसमें जो हमारा एग्ज़ाम है उसमें मार्क्स हमारे और बेहतर आ पाएँ। तो आज हम जानने वाले हैं personal letter की फॉर्मेटिंग और personal letter कैसे बेहतर तरीके से लिख पाएंगे। यहाँ पे हमने आज एक personal letter लिया है, write a letter to your friend who has lost his mother. तो ये personal letter, personal letter informal letter होते हैं। फॉर्मल लेटर के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो आइए जल्दी से जान लेते हैं कि personal letter कैसे हम बेहतर फॉर्मेटिंग में लिख पाएंगे और ताकि हमको बेहतर नंबर मिल सके। सबसे पहले शुरुआत में बता दें कि हम शुरुआत और लास्ट में ही तीन नंबर हमको मिल जाते हैं, बाकी सात नंबर हमको बॉडी ऑफ द लेटर, जो लेटर की मेन बॉडी है बीच वाले में, उसमें मिलते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे लिखते हैं ये लेटर। ये हमने personal letter लिया है जो कि हमारा informal letter है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है हमको ये एक मार्जिन से चिपका के लिखते हैं। ये देख रहे हैं, ये मार्जिन से बिल्कुल चिपका के लिखेंगे, कोई ट्रेडिशनल फॉर्मेटिंग नहीं करनी हमको। इसी को हम बॉक्स टाइप फॉर्मेट बोलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे ये हमने एड्रेस लिखा है। अब ये एड्रेस किसका होगा? एड्रेस होगा सेंडर का, यानी कि जो भेज रहा है आपका एड्रेस होगा। अगर आप किसी को लेटर भेज रहे हैं, यहाँ पर हम फ्रेंड को लेटर भेज रहे हैं, तो ये हमारा लेटर है और हमारा एड्रेस है। हाउस नंबर 23 25, कॉमा लगा दिया हमने, विकास कॉलोनी, यानी कि जो जेन्यून हमारा एड्रेस है ऐसे होता है और ऐसे हम एड्रेस लिख देंगे। एड्रेस लिखने के बाद फिर हमको एक गैप छोड़ देना है। यहाँ पर देखेंगे ये हमने एड्रेस लिखा, ये सेंडर का एड्रेस लिखेंगे सबसे पहले, उसके बाद हमने एक गैप छोड़ दिया, यानी कि एक लाइन छोड़ दी। लाइन छोड़ने के बाद फिर हमने यहाँ पर डेट लिखी है। डेट का जो फॉर्मेट है ये हमको ऐसे ही लिखना है। इसके अलावा दूसरी टाइप से भी डेट लिख सकते हैं, लेकिन कभी भी 24.4.2022 ऐसे नहीं डेट लिखते हैं। बेहतर तरीके से इस टाइप से डेट लिखते हैं। icse वाले स्टूडेंट, ISC वाले बेहतर तरीके से जान लें। इस टाइप से हम डेट लिखेंगे, यहाँ पर कॉमा लगाएंगे, इसके बाद कोई फुल स्टॉप नहीं लगाना है।
अब इसके बाद फिर हमको एक गैप छोड़ना है, एक लाइन छोड़नी है। लाइन छोड़ने के बाद यहाँ पर हमको सैल्यूटेशन, जो भी हमारा जिसको एड्रेस करना है, जैसे हमने इसमें फ्रेंड को एड्रेस करना है तो हमने यहाँ पर डियर लिखा और डियर उसके बाद हमने फ्रेंड का नाम लिख दिया है। आप जानते हैं जो लेटर की बॉडी है उसको कैसे बेहतर तरीके से लिखना है, लेटर की जो मेन बॉडी है उसके बारे में हम कैसे बात करेंगे। अब यहाँ पर हमने लिख दिया डियर, उसके बाद हमारे फ्रेंड का नाम, इसके ऊपर टू वगैरह कुछ नहीं लिखना है। यहाँ पर हमने कॉमा लगा दिया और यहीं से शुरू कर देना है। तो शुरुआत में हमको ऐसे सेंटेंसेस लिखने हैं जो ओपनिंग में अट्रैक्ट करते हों, यानी कि ओपनिंग और बिल्कुल जो इससे रिलेटेड हों, जो लेटर का टॉपिक है, सब्जेक्ट है, उससे रिलेटेड हो। तो हमने यहाँ पर जैसे है कि ऐसे फ्रेंड को लिखना है जिसने अपनी माता खो दी हो, यानी कि जिसकी माता जी गुजर गई हों। तो हमने यहाँ पर लिखा है it was really a sad news that you have lost your mother, full stop. छोटे छोटे सेंटेंसेस हमको लिखना है। I knew your mother was ill but the illness was not so serious when I met her last week. जब मैं पिछले हफ्ते मिला तब उनकी इलनेस जो इतनी सीरियस नहीं थी। The news of your mother's death came to me as a shock. छोटे छोटे सेंटेंसेस हमको लिखनी है और छोटे छोटे सेंटेंसेस ऐसे लिखने हैं जो बिल्कुल रेलेवेंट हो। I know you will feel it deeply for you always thought so much of your mother and loved her so much. I also feel it as a personal loss to myself. यानी कि आपको भी तो लगेगा कि हाँ दोस्त की माँ ख़त्म हो गई, फ्रेंड की माँ ख़त्म हो गई। She was very kind and, फिर मम्मी के बारे में भी कुछ लिख देते हैं। Very kind and loving to me, she always asked me for my studies, I can't forget her love and care. तो ये आपने यहाँ शुरुआत में लिख दिया, जो हमारा टॉपिक है इससे रिलेटेड हमने यहाँ पर लिख दिया। ये हमने एक पैराग्राफ लिखा जो एक तरीके से कह लीजिए हमारा शुरुआती पैराग्राफ था। इसके बाद हमको फिर लिखना है इसी से conclusion. In such sorrow we are always alone. छोटे छोटे सेंटेंस हमने बताया था ना कि छोटे छोटे सेंटेंस लिखने हैं। Words I know can't soothe your wounds, this loss can never be fulfilled, may God give you strength. यहाँ पर स्ट्रेंथ है S T R E N G T H, to bear this uncompensable loss.
यहाँ पर हमने कंप्लीट कर दिया। और ये जो हमारा उसके बाद है क्या, एक कंक्लूजन वाला एक सेंटेंस हमने लिख दिया है। अदरवाइज़ जो लेटर्स दूसरे लिखे हैं आप फैमिली मेम्बर्स को या किसी फ्रेंड को, तब यहाँ पर कन्वे माय बेस्ट रिगार्ड्स इस टाइप का कंक्लूजन जो होता है सेंटेंसेज में कर सकते हैं। हालांकि इसमें भी लिख, लिख सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर एक दूसरा सेंटेंस लिखा है, we all are with you, हम सब आपके साथ हैं। आगे भी एक दो सेंटेंसेज और लिख सकते हैं, डू नॉट फील एलोन, इस टाइप से। और यहाँ पर जब लिखेंगे, ये हम जब कंप्लीट करेंगे यहाँ पर, तो ये हम जब यहाँ पर जो हम सब्सक्रिप्शन जो हमारा है, तो सब्सक्रिप्शन में सबसे ख़ास बात हमको यहाँ पर क्या ध्यान रखनी है, योर्स लिखना है, यहाँ पर कोई कॉमा नहीं लगाना है। योर के बाद कई लोग कॉमा लगा देते हैं, वो गलत है, दैट इज़ रॉन्ग। और यहाँ पर अफेक्शनेटली लिखेंगे और यहाँ पर कॉमा लगाने के बाद फिर आपका जो नेम होगा उसका फर्स्ट नेम यहाँ पर लिख देंगे, दैट्स इट, इतना ही लिखेंगे और इसके बाद कुछ नहीं, ना कोई फुल स्टॉप कॉमा वगैरह। इसमें आपको आराम से जो अगर टेन मार्क्स का है तो टेन मार्क्स में आराम से नाइन टू टेन मार्क्स मिल जाएंगे अगर आपकी ये बीच की लैंग्वेज बेहतर होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फॉर्मल लेटर की फॉर्मेटिंग के साथ में। Thank you so much.